वो तो राम नाम जो बोल देता है, जैसे राम जो बोल देता है, फतवे जारी हो रहे हैं उनके नाम पर।
मैं बोलते हैं हमारे नाम से फतवा निकाले, जिसको निकालना हो निकाले, या हमारे मुख्यमंत्री जी देखेंगे। जो जो मौलाना फतवा निकालेंगे रामलला जी के दर्शन करने पे, वो हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी इसको देखेंगे, कार्रवाई वो करेंगे। Gyanvapi के फैसले को मैं स्वागत करता हूँ, जो कोर्ट का फैसला आया उसका स्वागत करता हूँ। और जो भोलेनाथ का था वो भोलेनाथ जी को वापस मिल गया है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Headlines India, मेरा नाम है विनोद शर्मा। बाईस जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा हुई और उसके बाद आप ये तस्वीर देख सकते हैं, राम भक्तों की जो लाइन है वो टूटने का नाम नहीं ले रही है। और मैं ठीक भगवान राम के मंदिर प्रांगण में मौजूद हूं और मेरे साथ इस वक्त जो शख्स मौजूद हैं वो मुस्लिम समुदाय से आते हैं। क्या नाम है आपका?
काशिफ शेख चौधरी।
काशिफ जी, क्या कहेंगे, कैसे देखते हैं? ठीक उसी जगह पर हम मौजूद हैं जिस जगह पर कुछ ही दूरी पर भगवान Ram Mandir विराजमान हैं और प्राण प्रतिष्ठा हुई और तमाम भक्त जो हैं वो अब दर्शन के लिए जा रहे हैं।
मैं आज के तीन साल पहले सरजू जी तट पे मैं कहा था, जिस दिन हमारे हक में फैसला आ जाएगा उस दिन मैं इक्यावन हज़ार की आरती करूंगा रामलला की। आज भी वही दोहरा रहा हूँ। बहुत खुशी की बात है जो मेरे सनातन धर्म का मेरे हक में फैसला आया और भव्य Ram Mandir बन गई, बहुत खुशी की बात है। अयोध्या की एक लहर है ये। हमारे राम जो हैं ये हमारे इमाम हिंद है।
इमाम हिंद हैं राम, और आपने कहा कि इक्यावन हजार की आरती आप करेंगे, लेकिन Ram Mandir बनने के बाद जो भीड़ है वो आ रही है। लेकिन आज जिस तरीके से Gyanvapi को लेकर फैसला आया है कि व्यास परिवार को भी इजाजत मिल गई है कि जिस जगह पर फुहारा बताया जा रहा था, जिस जगह को ओवैसी साहब कह रहे थे कि नहीं कुछ नहीं है, मस्जिद थी मस्जिद है, लेकिन जब सर्वे हुआ तो सर्वे में निकल कर आया ओम का प्रतीक, सर्वे में निकल आया स्वास्थ्य का प्रतीक, सर्वे में निकल कर आया सनातन धर्म के देवी देवताओं के प्रतीक। और उसके बाद Gyanvapi को लेकर बड़ा फैसला आया है कि भैया अब जो है जिसको फुहारा बता रहे थे वही शिवलिंग है और वहां जल चढ़ाएंगे, वहीं आरती करेंगे। अब कैसे देखते हैं आप Gyanvapi के इस फैसले को?
Gyanvapi के फैसले को मैं स्वागत करता हूं, जो कोर्ट का फैसला आया उसका स्वागत करता हूं। और जो भोलेनाथ का था वो भोलेनाथ जी को वापस मिल गया है, भोलेनाथ को वापस मिल गया है। जब हमारी संगठन ने आदेश देंगे तो वहाँ भी भोलेनाथ का मैं आरती करूँगा वहाँ जाके, ये खुशी की बात रहेगी। और मैं कोर्ट को स्वागत करता हूँ, बधाई देता हूँ कोर्ट को।
आप यहां से Ram Mandir के गेट के बाहर से मुस्लिम होकर कोर्ट को भी बधाई दे रहे हैं और यहां पर आज डंके की चोट पे कह रहे हैं कि Gyanvapi भी जाएंगे, जल चढ़ाएंगे।
हाँ, जल चढ़ाएंगे हमारे संगठन, ऐसे मैं जाऊंगा जल चढ़ाऊंगा। और हमारी संगठन जब आदेश दे देगी यहाँ से कम से कम हम यहाँ से सौ दो सौ मुस्लिम भी जाएंगे।
यानी यहाँ से सौ दो सौ मुस्लिमों का एक जत्था जाएगा।
जी जी जी।
लेकिन जब बात आती है ओवैसी साहब पर, जब बात आती है तौकीर रजा साहब पर, जब बात आती है शफीकुर रहमान बर्क साहब पर, तब क्या कहेंगे इन लोगों को? Gyanvapi पर जब बात करने की बात आई तो तौकीर रजा कह रहे थे कि बाबरी को हमने दे दिया, बाबरी शहीद हो गई, Ram Mandir बन गया। लेकिन अगर Gyanvapi पर बात करेंगे तो हम चुप नहीं रहेंगे। अगर Gyanvapi पर, जन्मभूमि पर बात करेंगे तो तौकीर रजा ने कहा संग्राम होगा सड़कों पर, मुस्लिम जाग गया है।
माननीय शफीकुर रहमान जी, ओवैसी जी जो कह रहे हैं ये कंटरपत्तियों में है। जो इनको कहना था, इनको पहली बात न्योता में ठुकरा दिए, ये पहली बात खुश नसीब नहीं है। रामलला का आते दर्शन करते, रामलला का प्राण प्रतिष्ठा में दर्शन करते, बहुत बड़ी खुशी की बात थी। ये सब जो हैं एक नफरत, ये नफरत फैलाने वाले हैं, आपस में हिंदू मुसलमान में ये फूट फैलाने वाले हैं। सोचते हैं हमारा रोजी रोटी कैसे चलेगी।
आपने कहा रामलला के दर्शन करते, आपने रामलला के दर्शन किए,
हाँ मैं कर चुका हूँ, अभी कल किया हूँ।
भगवान राम के दर्शन कर दिए आपने, तो यहां से कहेंगे जय जय श्री राम,
हाँ कल कल, कल कर चुका हूँ। हाँ जय जय श्री राम कहेंगे, यहाँ से
भारत माता की जय।
भारत माता की जय कहेंगे।
लेकिन ओवैसी साहब तो कह रहे हैं बाबरी दिल में जिंदा है, जिंदा रहेगी।
बाबरी किस बेस पे जिंदा रहेगी? उनको बाबरी मस्जिद की एक जगह मिल गई है ना, वो ये यहाँ से धन्नीपुर जाए, वहाँ बनवाए। धन्नीपुर सोहावल के पास पड़ता है, पाँच एकड़ की ज़मीन मिली है उनको, और फारूकी साहब और ये सब मिल के संगठन जितनी ये चला रहे हैं, जाके वहाँ बनवाए।
वो कह रहे हैं मैं मस्जिद ही नहीं मानूंगा, वो मस्जिद निर्माण हो जाएगी, लेकिन ओवैसी उसको मस्जिद नहीं मानेंगे।
कह दो अयोध्या के अंदर काफ़ी मस्जिदें हैं, उनके अंदर नमाज कई लोग पढ़ने वाले, ये पूछे ओवैसी साहब से, शफीकुर रहमान से पूछे जाके आप, कितने लोग नमाज पढ़ने वाले हैं यहाँ,
शफीकुर रहमान बर्क साहब ने तो कहा था बाईस जनवरी को दुआ करूंगा कि मस्जिद दोबारा बनेगी।
कहाँ से बन जाएगी? आएंगे यहाँ रामलला जी को पहले कह दो शफीकुर रहमान जी से, राम रामलला जी के बाद मत्था टेके आके, तब उसके बाद कोई दो दोहराने वाली बात करे। उनसे कह दिए आके मत्था टेके यहाँ आके आशीर्वाद ले यहाँ आके,
शफीकुर रहमान बर्क साहब को आना चाहिए, यहाँ पर मत्था टेकना चाहिए, रामलला का आशीर्वाद लेना चाहिए।
जी आशीर्वाद लेना चाहिए।
वो तो राम नाम जो बोल देता है, जैसे राम जो बोल देता है, फतवे जारी हो रहे हैं उनके नाम पर।
मैं बोलते हैं हमारे नाम से फतवा निकाले, जिसको निकालना हो निकाले, ये हमारे मुख्यमंत्री जी देखेंगे। जो जो मौलाना फतवा निकालेंगे रामलला जी के दर्शन करने पे, वो हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी इसको देखेंगे, कार्रवाई वो करेंगे।
मुख्यमंत्री के लिए तो कह रहे हैं योगी जी परेशान करते हैं मुसलमानों को, बुलडोजर चलवा देते हैं।
कहाँ चलवाते? जो अपराधी रहेगा वो बुलडोजर चलेगा, जो अपराधी रहेगा बुलडोजर चलेगा। जो अपराधी हर आदमी के घर में नहीं बुलडोजर चलता, जो अपराधी है उसके घर में बुलडोजर चल रहा है।
जो अपराधी है उसके घर में बुलडोजर चलेगा। काशिफ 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 को डर नहीं लगता?
नहीं हमको क्यों, हम कोई अपराधी थोड़ो, मैं एक सनातन सनातनी हूँ, हमको क्यों डर लगता है?
हम्म आप सनातन को मानने वाले हैं, सनातनी मुसलमान हैं।
हाँ सनातनी मैं हूँ।
तो यानी Gyanvapi से आप खुश हैं?
हाँ, हम खुश हैं। मैं मैं स्वागत करता हूँ कोर्ट का, कोर्ट का मैं स्वागत करता हूँ, बहुत बहुत बधाई देता हूँ उनको, बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ कोर्ट को।
और आप कह आप कह रहे हैं, और तौकीर रजा साहब के लिए क्या कहेंगे? वो कह रहे हैं संग्राम कर देंगे अब।
संग्राम कह दो करना हो कह दो, ये उनसे कह दीजिए संग्राम किस बेस पे करेंगे? हिंदू मुसलमान को लड़ाएंगे हिंदू उत्तर प्रदेश में? ये समाजवादी सांसद है, वो हिंदू मुस्लिम को लड़ाएंगे? जिस तरह मैं आज अयोध्या के अंदर सुकून से या पूरे उत्तर प्रदेश में मैं सुकून से हूँ, कभी समाजवादी या बहुजन समाज पार्टी सरकार में कभी सुकून नहीं मिला, आपस में लड़ाते थे। आज भारतीय जनता पार्टी के सरकार में बहुत सुकून से हमारे हिंदुस्तान हमारे हिंदुस्तान या हमारे उत्तर प्रदेश की बहन बेटियां सब बहुत सुकून से हैं।
वो कह रहे हैं दो हज़ार चौबीस में कुर्सी हिल रही है मोदी जी की, चाहे मंदिर बना लें, मस्जिद बना लें, कुछ भी कर लें, लेकिन मोदी अब की बार जाएंगे।
अब उनसे कह दीजिए आप, आज के दौर में भारतीय जनता पार्टी में चालीस परसेंट मुस्लिम हैं जो खुलकर वोट बटन दबाएंगे कमल पर और प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी को फिर से कुर्सी पे लाएंगे। पर
आखिरी सवाल आपसे ही है, क्या कृष्ण जन्मभूमि शाही ईदगाह पर जो फैसला आएगा काशिफ मानेंगे?
हाँ, मैं मानूंगा, कोर्ट का फैसला मानूंगा और स्वागत करता हूँ। वो भी कृष्ण भगवान का है, मैं मानूंगा उसको।
तो ये तस्वीर आप देख सकते हैं, ठीक मेरे पीछे जो है ये Ram Mandir का दरवाजा है, ये Ram Mandir का द्वार है। और काशिफ जी ने जो अपनी राय रखी है Gyanvapi को लेकर, आ, आ, अपनी राय रखी है जन्मभूमि को लेकर, तो आप भी इस खबर पर इस वीडियो पर अपनी राय जरूर रखिए। कैमरामैन शिवम यादव के साथ विनोद शर्मा, Ayodhya Dham से।